Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So guys, plane in 3D में कल हम लोगों ने इंपॉर्टेंट इक्वेशंस ऑफ plane पढ़े, जिसमें हमने आपको सबसे पहला जो फॉर्म पढ़ाया वो था आपका point form of a plane, that is equals to vector r minus vector a dot vector n equal to zero. ये पहला फॉर्म था। दूसरा हमने आपको पढ़ा इसका स्टैंडर्ड फॉर्म जो आपका बन गया था vector r dot n vector is equals to D. फिर तीसरा मैंने आपको पढ़ाया कि एक पॉइंट से जाने वाला और दो वेक्टर के परपेंडिकुलर, दो वेक्टर को कंटेन करने वाला आर माइनस ए है ना, और डॉट बी क्रॉस सी ऐसा इक्वल टू ज़ीरो, एक ये था। फिर उसके बाद मैंने आपको बताया कि तीन को नॉन कोलिनियर पॉइंट को अपने अंदर रखने वाले plane का equation, okay, so r minus a dot यहाँ पे dot A B cross A C, याद आया कुछ आपको? इक्वल टू कितना? ज़ीरो, ओके। देन इसके बाद मैंने आपको नॉर्मल फॉर्म पढ़ाया, so vector r dot n cap is equals to P, P यहाँ पे perpendicular length from the origin होती थी। <coughs> तो ओवरऑल हमने <coughs> इन पांच फॉर्म के कार्टेशियन और इन पांच फॉर्म के एल्जेब्रिक सॉरी वेक्टर इक्वेशंस हमने अभी तक डिस्कस कर रखे हैं, कर रखे हैं ना। आज बच्चों हम पढ़ने वाले हैं equation of a plane passing through the intersection of two plane. आपने अपनी किताब देखी है? आपकी किताब में कुछ ये हिसाब से रहता है। ये देखिए आपकी किताब के दो पन्ने हैं और आपकी किताब के दो पन्ने जो हैं ये दो अलग अलग plane हैं। पहले plane का नाम मान लो vector r dot n one, okay, vector r dot n one equals to D one. मैंने कल बताया था स्टैंडर्ड फॉर्म में यही होगा। तो मोर ओवर आप इसको क्या लिख सकते हैं, vector r dot n one minus D one equal to zero, yes और no? So this is equation number one, plane का इक्वेशन नंबर वन है। इसे आप ऐसे समझ सकते हो कि इस वाले पार्ट को आप बोल सकते हो plane one equal to zero, है ना, ऐसे समझने के लिए ये ट्रिक है। दूसरा देखो बेटा, जो अपने पास इक्वेशन ऑफ plane है vector r dot n two, क्योंकि इसका नॉर्मल अलग होगा, इसका नॉर्मल सम हाउ यहाँ कहीं जाएगा भाई साहब, और इसका नॉर्मल यहाँ कहीं जाएगा, जाएगा कि नहीं जाएगा? तो vector r dot n two equal to some constant D two, clear? तो vector r dot n two minus D two equal to zero, ये second part of the plane हो गया plane टू, क्लियर है? अब देखो आप ये समझो कि ये जब दो plane एक दूसरे को काटते हैं तो क्या बनती है, एक लाइन बनती है, एक क्या बनती है, लाइन, ठीक है ना। <clears throat> आप ये देखिए कि ये आपकी किताब का पहला पेज है, ये वाला फर्स्ट पेज है, ये plane नंबर वन जो है आपका फर्स्ट पेज है, और ये आपकी किताब का लास्ट पेज है जो <clears throat> लास्ट वाला पेज होता है, ये सुनो।
अब ये किताब आपको ऊपर से दिख, अंदर देखो क्या बहुत सारे पेजेस आ सकते हैं कि नहीं आ सकते हैं इस सेम लाइन पर, बताइए आ सकते हैं ना भाई? अगर आप अंदर देखें तो बहुत सारे पेजेस इस किताब के सेम बॉर्डर पे बैठे होते हैं। बोलो बैठे होते कि नहीं बैठे होते हैं? एक ये बैठा होता है, फिर एक और बैठा होता है, काफ़ी सारे पेजेस। मतलब इस लाइन से हो करके आपके पास इन्फानाइट नंबर ऑफ plane जा सकते हैं। जा सकते हैं कि नहीं जा सकते हैं? मतलब दो plane को कट करने से एक लाइन बनेगी और उस लाइन को कंटेन करते हुए कितने plane जा सकते हैं? इन्फानाइट plane. कितने plane जा सकते हैं? इन्फानाइट। तो उन plane का इक्वेशन मैं आपको बता रहा हूँ, उन plane का इक्वेशन आप याद कर लीजिए। इसकी ट्रिक है एक तरीके से। ट्रिक क्या है? हमने जो निकाला है P one plus P two, okay, तो ट्रिक होती है इसकी पहला plane P one plus lambda P two equal to zero, ये याद रखिए। P one plus lambda P two equal to zero, ये हर जगह लगती है बेटा, हर जगह यही कंसेप्ट लगेगा कि अगर मान लीजिए दो सर्किल के इंटरसेक्शन से जाने वाला सर्किल, तो पहला सर्किल तो वहाँ पे क्या बन जाएगा, C one circle plus lambda C two, sorry plus lambda times of C two equal to zero. अगर आप बात करोगे लाइन की तो first line plus lambda times of L two equal to zero. तो ये एक कॉमन ट्रिक है एक तरीके से। तो आइए, अभी तो हमको plane से मतलब है तो हम plane पे ही बात करेंगे। तो क्या बन गया हमारे पास भाई, P one plus lambda P two equal to zero, plane का first part plus lambda P two equal to zero. देखो कैसे करेंगे इसमें, तो आप वैल्यू पुट कर दो भाई, क्या है plane वन अपने पास क्या है, R plus R dot N one minus D one है ना, R dot N one minus D one, ये पुट कर दूं मैं। तो vector R dot N one minus D one, ये पहला पार्ट हो गया plane का, plus vector R dot N two, O मैं लैम्डा भूल गया क्या, plus lambda vector R dot N two और माइनस का D two equal to zero. ठीक है बेटा, चलिए इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए। तो ये क्या बन जाएगा हमारे पास, सिंप्लीफाई करने से ये बन जाएगा vector R dot N one vector minus का D one plus lambda times vector R dot N two vector minus lambda D two equal to zero. Clear? तो अब यहाँ पे आप यदि देखें दोनों को R dot N one vector और plus lambda times of R dot N two vector, इधर पे क्या आ जाएगा, माइनस डी वन है, यहाँ प्लस डी वन हो जाएगा और प्लस लैम्डा डी टू। तो ये आर यहाँ पे कॉमन ले लेंगे आप, तो डॉट के अंदर क्या बचेगा, N one plus lambda N two, N one plus lambda N two, और यहाँ पे क्या आ गया, D one plus lambda D two. ये देखिए, तो ये आपका जो इक्वेशन बन चुका है ये दो plane के इंटरसेक्शन से जाने वाली plane को, फैमिली को रिप्रेजेंट करेगा। समझ में आ गया? ये दो इक्वेशंस हैं, उनके इंटरसेक्शन से जाने वाले plane के फैमिली, क्योंकि एक plane नहीं जाएगा, बहुत सारे plane जाएँगे, है ना। लैम्डा की वैल्यू पुट करते जाइए, लैम्डा अलग अलग आएगा और plane भी अलग अलग जनरेट होते जाएँगे। तो एक्चुअली ये किसको रिप्रेजेंट करेगा? एक फैमिली को, फैमिली ऑफ plane. किसको रिप्रेजेंट करेगा बेटा?
Family
family of plane को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। अब चलिए इसी इक्वेशन को हम कार्टेशियन फॉर्म में देख लेते हैं। किस फॉर्म में देख लेते हैं?
Cartesian.
<clears throat> Cartesian form में। तो आपको याद होगा जब हमने बताया था आपको इसके पहले की क्लास में कि बेटा vector r dot n equal to d होता है, इसका जो कार्टेशियन फॉर्म बनता है बेटा वो बनता है a x plus b y plus c z plus d equal to zero, ये बनता है, ठीक है ना। तो अब हमारे पास ऐसे दो plane है, तो ये इसका लेफ्ट पार्ट बन गया बेटा पी वन, है ना। तो पहला plane हम क्या मान सकते हैं, ये तो स्टैंडर्ड फॉर्म था इसका, मुझे अलग से लिखना चाहिए। तो पहला plane बेटा देखो बेटा, फर्स्ट plane जो रहेगा vector r dot n one is equals to d one के नाम से, तो इसका क्या बनेगा बेटा standard form, a one x plus b one y plus c one z और plus d one equal to zero. You can give it equation number one. Okay, clear है? <clears throat> अब देखिए यहाँ पे ये क्या है बेटा, this part is P one equal to zero, so this equation is looking like P one equal to zero, clear ना।
हाँ।
दूसरा इक्वेशन अगेन वही vector r dot n two equal to d two को अगर आप सिंप्लीफाई करते हो वेक्टर फॉर्म में, तो दूसरा आपका कार्टेशियन फॉर्म में इक्वेशन बनता है a two x plus b two y plus c two z और plus d two equal to zero. Clear?
हाँ।
ये इक्वेशन नंबर टू हो गया। क्लियर है? एंड ये जो पार्ट है बेटा, this is the second part of plane P two equal to zero. अब बेटा आपको मैंने क्या बताया, equation of plane passing through intersection of P one and P two. दो plane है पी वन और पी टू, उनसे जाने वाला, तो बताया P one first plane plus lambda times of दूसरा plane इक्वल टू जीरो। तो पहला plane का इक्वेशन क्या है भाई, a one x plus b one y plus c one z plus d one, ये हो गया पहला plane, ऐसे एज इट इज रख दो, plus lambda times of a two x plus b two y plus c two z plus d two equal to zero. Very very important बेटा, ये जो है इस इक्वेशन से इस तरीके से आप सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। तो ये फैमिली ऑफ plane को रिप्रेजेंट करेगा जो कि दो plane के इंटरसेक्शन से जा रही है। क्लियर हो गया? एनी प्रॉब्लम?
चलिए, हमारा अगला टॉपिक है इक्वेशन, सॉरी इक्वेशन नहीं, अब तो हम पढ़ने वाले हैं angle between two planes. Angle between two planes. देखिए भाई, एंगल बिटवीन टू plane, आपके पास पहले ऐसे समझो ये एक plane ये है, तो इसका इक्वेशन यदि आप ले लें, फर्स्ट plane का equation vector R, R dot N one equal to D one, जो कि हमने पढ़ रखा है, R dot N one equal to D one, ठीक है बेटा। इसका नॉर्मल कहाँ जाएगा बेटा, ये ऊपर की ओर जाएगा, जाएगा कि नहीं जाएगा, ये ऊपर की ओर जाएगा। अगर मैं एक और plane ले लूं जो इसके परपेंडिकुलर हो, ये देखिए कुछ इस तरीके से, ये देखिए, तो इसका नॉर्मल कहाँ आएगा बेटा, ये सामने की तरफ आएगा, आएगा कि नहीं आएगा। तो आप ये देख रहे हैं कि दोनों plane के बीच का एंगल कितने डिग्री है, 90 डिग्री, और यहाँ नॉर्मल के बीच का एंगल भी कितने डिग्री है, 90। मतलब एंगल के बीच, एंगल के, अ, plane के बीच का जो एंगल होता है वही इनके नॉर्मल के बीच का एंगल होता है। So I can say angle between the planes is equal to angle between their normal. Yes और नो? उनके नॉर्मल के बीच का एंगल, क्लियर ना, उनके नॉर्मल के बीच का एंगल। तो अब हम इनका एंगल निकालना चाहते हैं तो कैसे निकालेंगे, फॉर्मूला, क्योंकि normal as a vector treat हो रहा है, तो कॉस थीटा दो वेक्टर के बीच का क्या होता था, A dot B upon mod of A mod of B. तो यहाँ पे दोनों के बीच का फॉर्मूला आ जाएगा cos theta is equals to पहला नॉर्मल दूसरा normal, first normal second normal upon mod of first normal mod of second normal. Clear? First normal अगर इसको आपको कार्टेशियन में बदलना है बेटा, तो फर्स्ट नॉर्मल आपको कैसा दिखाई देगा, first normal is looking like in the form of A one I cap plus B one J cap plus C one K cap, and N two जो सेकेंड नॉर्मल रहेगा वो कैसा दिखाएगा, A two I cap plus B two J cap plus C two K cap. Yes और नो? दो नॉर्मल रहेंगे तो बस क्या करना है, यहाँ पे वैल्यू पुट कर दीजिए कॉस थीटा की जगह। So cos theta is equal to first normal A one I cap plus B one J cap plus C one K cap dot A two I cap plus B two J cap plus C two K cap. Clear? Whole divided by mod of first normal, मतलब A one square plus B one square plus C one square into A two square plus B two square plus C two square. Clear हुआ? तो ये आपका फॉर्मूला पहला बन चुका है, है ना। इसको बल्कि और सिंप्लीफाई कर देता हूँ तब फॉर्मूला बनेगा। So cos theta is equals to बेटा आई ए वन का ए टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो A one A two B one B two C one C two, मतलब वही जो लाइन के बीच का फॉर्मूला बन रहा था यही फॉर्मूला बनेगा। So the formula is A one A two plus B one B two और plus C one C two whole divided by under root A one square plus B one square plus C one square into A two square plus B two square plus C two square. Clear है?
हाँ।
बन जाएगा ना? ठीक है, तो ये फार्मूला बन गया in the terms of direction ratios, in the terms of direction ratios. अगर आप यदि इसको डायरेक्शन कोसाइन के टर्म्स में भी बना सकते हैं, cos theta is equal to कैसे, अगर आप देखिए इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दें आप एक बार, तीनों के नीचे डिस्ट्रीब्यूट होगा, ए वन ए टू के नीचे भी, तो पहला रूट आप ए वन वाली पार्टी का इसको दे दो, A one square plus B one square C one square, और यहाँ पे A two square plus B two square plus C two square, इसको आपने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। ऐसे ही बी वन के नीचे जाएगा और किसके नीचे, बी टू के नीचे जाएगा। ऐसे ही सिमिलरली सी वन के नीचे जाएगा और बेटा सी टू के नीचे जाएगा, जाएगा कि नहीं जाएगा? सो ये क्या है, कुछ याद आया आपको? This is direction cosine L one और ये क्या बन जाएगा, एल टू। ओके, यस की नो? तो एक फॉर्मूला हमारे पास बनेगा cos theta is equals to L one L two plus M one M two plus N one N two. Clear है? तो ये हो गया हमारे दोनों फॉर्मूले in the terms of direction ratio और in the terms of direction cosine. ठीक है, अब इसमें हम डिस्कस कर लेते हैं कंडीशन ऑफ पैरेललिटी और कंडीशन ऑफ परपेंडिकुलरिटी। तो पहली कंडीशन हम डिस्कस करते हैं, कंडीशन ऑफ पैरेललिटी। तो देखिए कंडीशन ऑफ पैरेललिटी, अगर दो plane आपके पैरेलल हैं तो ये देखिए पहला नॉर्मल इसका सपोज यहाँ जा रहा है एन वन, अब दूसरा plane भी इसके पैरेलल है तो हो सकता है ऊपर हो या नीचे हो, तो इसका नॉर्मल भी कहाँ जाएगा बेटा, एन टू ऊपर जाएगा। सो अगर दो plane, if plane one is parallel to plane two, it means their normal is also parallel. बोलो यस और no, normal is also parallel. तो याद होगा आपको मैंने क्या कंडीशन बताई थी, direction ratio having the same ratio A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two. Clear की नॉट क्लियर? अगर दोनों पैरेलल हैं तो they having the same ratio A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two. ठीक है, ओके। और यदि आप डायरेक्शन कोसाइंस के सेंस में बात करेंगे तो L one upon L two equal to M one upon M two equal to N one upon N two, because उनके अगर मेन वेक्टर पैरेलल हैं तो उनके यूनिट वेक्टर भी तो पैरेलल होंगे, N one cap and N two cap. बोलो यस और no, N one cap and N two cap. Clear, any problem? तो ये हो गए दोनों वेक्टर पैरेलल हो गए। थर्ड केस देखिए, सॉरी सेकंड केस ये है, अगर दोनों वेक्टर, दोनों plane एक दूसरे के परपेंडिकुलर हों, ये देखिए एक दूसरे के परपेंडिकुलर plane है, तो अगर दोनों plane एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो तो इनके नॉर्मल भी आपस में क्या होंगे बेटा? परपेंडिकुलर होंगे। This is N one vector and this is N two vector. तो if they are perpendicular the angle between them is 90 degree and cos 90 is equal to कितना हो जाएगा बेटा? Zero. And this is equals to याद होगा आपको A one A two plus B one B two plus C one C two whole divided by पहले A one square B one square C one square A two square B two square C two square. ये बेटा पूरा नीचे का टर्म जीरो के साथ आ जाएगा और क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। फाइनली कंडीशन क्या बनेगी? A one A two plus B one B two और plus C one C two equal to any problem. So बेटा ये कंडीशन आपकी बन जाएगी परपेंडिकुलर ऑफ प्लेन्स की, ठीक है ना। अगर दो plane आपके परपेंडिकुलर है बेटा तो ये कंडीशन आपको मिल जाएगी। एनी प्रॉब्लम? ठीक है ना। तो इस तरीके से आप plane की परपेंडिकुलरिटी, plane की पैरेललिटी यहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं। I hope आपको ये क्लियर होगा। So this is the condition for parallelity and perpendicularity, ठीक है। चलिए यहाँ पे ये चीज़ हमारी पूरी फिनिश हो जाती है। सो फार्मूला एक बार मैं फिर से आपको बता दूं, cos theta is equal to mod लगा लीजिएगा क्योंकि एक्यूट एंगल आएगा। क्या आएगा? एक्यूट एंगल, अदरवाइज प्रॉब्लम होगी। ऑब्ट्यूज भी दे देता है कई बार। तो N one N two N two. तो ऊपर मैंने मॉड नहीं लगाया था क्योंकि मैंने एक्यूट एंगल की बात नहीं की थी, बट यदि आप एक्यूट एंगल देखना चाह रहे हैं तो आप क्या लगा लीजिए, इसमें मॉड लगा लीजिए। ओके, इसके यहाँ पे आप मॉड लगा लीजिए तो आपका आंसर एक्यूट एंगल मिल जाएगा। क्लियर? अब देखिए आप नेक्स्ट है angle between line and a plane. एक आपके पास लाइन है और एक plane है। अगला टॉपिक है हमारा angle between a line and a plane, ठीक है। एक आपके पास लाइन है और एक आपके पास plane है। आ, ये देखिए, ये एक plane है। Plane का इक्वेशन मैं क्या दे सकता हूँ? Vector r dot n vector is equals to D one, है ना, डी ले लीजिए। क्लियर है? ये पहला हमारा इक्वेशन है। और यहाँ से एक लाइन आ रही है जो इसको पेनेट्रेट करके जा रही है plane को, ये आई, ये पेनेट्रेट करके पीछे से निकल गई, निकल गई, बोलिए सोनो, क्लियर है ना एकदम? यस। तो ये इसको पेनेट्रेट करके आ गई है। अब देखिए यहाँ पे इस plane का नॉर्मल कहाँ है। डेफिनेटली बेटा इस पॉइंट पर जो plane का नॉर्मल होगा वो यहाँ पर होगा, ऊपर की तरफ, that is N vector. Clear है? तो यहाँ पर आपके पास दो एंगल बन रहे हैं बेटा, एक plane के नॉर्मल के साथ, तो plane के नॉर्मल के साथ एंगल ये बन रहा है। क्लियर है? Plane के नॉर्मल के साथ एंगल ये बन रहा है, this is called theta, this is called theta. अगर plane के नॉर्मल के साथ एंगल थीटा है तो आपको जो एंगल निकालना है लाइन के साथ निकालना है plane का, तो वो एंगल एक्चुअली थीटा नहीं होगा, वो एंगल होगा 90 माइनस थीटा। बोलिए होगा कि नहीं होगा?
वो एंगल आपके पास क्या होगा?
नाइन्टी नाइन
90 माइनस थीटा। क्लियर है ना? इसको आप फाई कर लो, इसे आप क्या सपोज कर लो? Phi, because theta plus phi is equals to कितने डिग्री बेटा? 90 डिग्री। क्लियर है?
हाँ।
एनी प्रॉब्लम?
नहीं।
ओके, तो ये plane है। अच्छा, लाइन का इक्वेशन मेरे को बताना चाहिए यहाँ पे। तो लाइन का इक्वेशन क्या है बेटा? Vector r equals vector r equals to A plus lambda vector B, lambda vector B. A क्या है? जिससे पॉइंट लाइन जा रही होती है, ए वो पॉइंट होता है। सपोज यहाँ पे ए बैठा होगा हैविंग पोजीशन वेक्टर ए, और बी क्या होता है इसका? डायरेक्शन वेक्टर। बी क्या होता है इसका?
डायरेक्ट
डायरेक्शन वेक्टर। तो ये जो आपका थीटा निकलेगा, कॉस थीटा, वो किसके किसके बीच में निकलेगा? इनिशियली एन के बीच में और बी के बीच में निकलेगा कि नहीं निकलेगा? क्योंकि कॉस थीटा जो है एंगल है किसके किसके बीच का? एन का और बी का। So I can write cos theta is equal to angle, क्या है एंगल भाई? Cos theta is equals to, cos theta is equals to vector N dot vector B, dot vector B upon mod of N mod of B. कोई दिक्कत है क्या इसमें आपको?
नहीं।
भाई एन और बी के बीच का एंगल है, इसका डायरेक्शन बी है और इसका डायरेक्शन एन है, तो दोनों के बीच में फॉर्मूला लगा दिया, लगा दिया हमने।
हाँ।
चलिए अब देखिए, <clears throat> अब हमारे पास जो कॉस दोनों के बीच का यहाँ पे एंगल हमारे पास थीटा आ चुका है, ठीक है ना। हमें थीटा को, हमें कौन सा एंगल चाहिए? हमें ये चाहिए, फाई चाहिए, वी वांट फाई। हमें लाइन और plane के बीच का एंगल चाहिए, this angle is called phi, yes और no? So theta plus phi equal to how much, कितने डिग्री है? 90। तो यहाँ से थीटा की वैल्यू क्या 90 माइनस फाई हो जाएगी? बिल्कुल हो जाएगी।
हाँ।
तो यहाँ पे मैं थीटा की वैल्यू 90 माइनस फाई पुट करता हूँ, तो cos of 90 minus phi this is equals to vector n dot vector b upon mod n mod b, yes और नो?
ये
तो कॉस 90 माइनस फाई क्या होगा? साइन फाई। क्या होगा?
Sign
sine phi. और फाई ही तो एंगल है किसके किसके बीच का? लाइन और plane, लाइन और, हाँ, तो हमें लाइन और plane के बीच, लाइन और plane का नॉर्मल का एंगल थीटा है, बट लाइन और plane के बीच का एंगल कितना है?
plane
Phi. Okay, so cos 90 minus phi कितना हो जाएगा? Sine phi. फाइनली एंगल हमारा बन चुका है sine phi equals to vector n dot vector b upon mod of n mod of b. Clear है? तो याद रखिएगा ये लाइन का plane के साथ एंगल है। जैसे ये अपने पास plane था, ओके, यहाँ से ये लाइन जा रही थी इस तरीके से, इस तरीके से इस पॉइंट पे पेनिट्रेट करके। तो बेटा एक तो नॉर्मल है, तो नॉर्मल के साथ का एंगल नहीं चाहिए हमें, समतल plane के साथ का एंगल चाहिए। तो ये वाला एंगल क्या है? फाई। क्लियर है?
हाँ।
एनी प्रॉब्लम? सो ये एक्यूट एंगल के लिए आप यहाँ पे मॉड लगा दीजिए, ठीक है ना। तो ये आ गया हमारे पास, कोई दिक्कत?
नहीं।
चलिए ये हमारा कंसेप्ट क्लियर हो गया। अब हम बात करते हैं <clears throat> coplanarity of two lines, coplanarity of two lines. Next concept है हमारा Planarity of two lines. दो लाइन के कोप्लेनर होने की क्या शर्त है? देखिए, ये आपके पास एक plane है, ये आपके पास एक plane है, ठीक है ना। आपके पास एक plane है, इसके अंदर दो लाइनें हैं, एक पहली लाइन ये है और एक दूसरी लाइन ये है, ठीक है। पहली लाइन का इक्वेशन क्या होता है बेटा? फर्स्ट लाइन का इक्वेशन, फर्स्ट लाइन का इक्वेशन मान लीजिए vector r equal to A one plus lambda vector B one, clear है। मतलब ये किस पॉइंट से जा रही है? ए वन पॉइंट से, और किसके पैरेलल है? बी वन के पैरेलल है, ठीक है ना। सेकेंड इक्वेशन जो लाइन का ले लीजिए आप, ले लीजिए vector r equal to A two plus lambda vector B two, तो यहाँ पे हो गया अपने पास में कितना, ए टू और लैम्डा वेक्टर बी टू, तो ये ए टू से जा रही है और किसके पैरेलल है बेटा? बी टू के, क्लियर है। आपको याद होगा सबसे दूसरे नंबर में मैंने आपको इक्वेशन बताया था, एक पॉइंट से जाने वाला इक्वेशन, एक पॉइंट से जाती है और लाइन जो है दो वेक्टर को कंटेन करने वाले plane का इक्वेशन, एक ऐसा plane जो एक पॉइंट से जाता है। तो आपका इक्वेशन क्या बना था वहाँ पे? इक्वेशन ये बना था vector r minus A A one या वेक्टर आर माइनस ए, और यहाँ पे आया था B one cross B two या B cross C whatever जो भी होगा, इक्वल टू कितना? जीरो। याद आया? और इसको जब आपने सॉल्व किया था बेटा तो कुछ ऐसा बना था कार्टेशियन फॉर्म में जब इसको लाए थे तो आपका बना था x minus x one, y minus y one, z minus z one, और यहाँ पे A one B one C one first के डायरेक्शन रेशियो लाइन के, and second A two B two C two, ठीक है बेटा। अब ये आप ये देखिए equal to zero, equal to कितना? जीरो। तो यहाँ पे एक्स वाई जेड क्या है? वेरिएबल पॉइंट है,
हाँ।
किसके हैं? plane के।
plane.
अब ये बताइए यहाँ पे ए वन के कोऑर्डिनेट तो मैंने चलिए ए वन का जो ए वन के जो कोऑर्डिनेट होंगे दो हज़ार x one y one z one मैंने ले लिए हैं, समझिएगा बहुत अच्छे से। ए वन के जो कोऑर्डिनेट है दो हज़ार x one y one z one. अब ए टू के भी तो पॉइंट हैं, और ए टू के पॉइंट आप क्या ले सकते हैं? X two y two Z two.
Z.
अगर ये पॉइंट इसी plane में बैठा होगा तो क्या सेटिस्फाई करेगा कि नहीं करेगा?
हाँ।
करेगा ना, बिल्कुल करेगा।
करेगा।
तो क्या करेंगे हम यहाँ पे पुट कर देंगे, तो x की जगह x two minus x one, y two minus y one, z two minus z one, clear.
Z.
और यहाँ पे a one b one c one और a two b two c two. अगर जीरो आ गया इसका मतलब ये दोनों पॉइंट जो हैं, दोनों लाइनें क्या हैं? कोप्लेनर हैं। दोनों लाइनें क्या हैं? कोप्लेनर हैं। समझ गए? क्योंकि वो दोनों लाइनें किससे जा रही हैं? ए वन से और ए टू से।
हाँ।
क्लियर है? अब वो अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, it means the two the two lines are having in the same plane. अब इक्वेशन तो हम पहले पढ़ ही चुके हैं कि ये इक्वेशन था इसका, ये तो हमने पहले ही डिराइव कर लिया है, है ना, एक पॉइंट और दो पैरेलल वेक्टर से जाने वाले plane का इक्वेशन। क्लियर है?
क्लियर।
चलिए नेक्स्ट अगला टॉपिक है, एंड I think ये लास्ट टॉपिक होगा हमारा, बहुत अच्छा topic, distance of a point from a plane. Distance of a point from a plane, हम फॉर्मूला बना रहे हैं कि distance of a point from a plane क्या होगा, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा बन रहा है वो है distance of a point from a plane. आप इसे परपेंडिकुलर डिस्टेंस भी कह सकते हैं, कोई बुराई नहीं है, क्योंकि डिस्टेंस का मतलब परपेंडिकुलर डिस्टेंस ही होता है। हम करने क्या जा रहे हैं, देखिए ये आपके पास एक plane है, ये आपके पास क्या है बेटा, एक plane है जिसका नाम है बेटा R dot N equal to D, R dot N equal to D. और ये आपके पास बेटा कोई पॉइंट है स्पेस में, उसके ऊपर है, कहीं भी है, कोई दिक्कत नहीं है। और इसका पोजीशन वेक्टर है बेटा ए। क्या है पोजीशन वेक्टर? ए। और आपको बेटा इस पे परपेंडिकुलर डालना है, तो ये आप परपेंडिकुलर मान लो इसका फुट एम पे गिर रहा है, तो आपको निकालनी है ए एम की लेंथ क्या है, ए एम की लेंथ क्या है।
क्या है?
क्लियर है? तो मैं आपको ट्रिक बता रहा हूं बेटा, ध्यान से ट्रिक देखिए। आपको जहां पर आर है, आपको जहां पर क्या है, आर है, आर वेक्टर की जगह पे ए वेक्टर पर लिखना है। तो क्या बन जाएगा, पहले तो मॉड लगा लो क्योंकि डिस्टेंस चल रही है, पॉजिटिव लेनी है। तो आर की जगह पे क्या आएगा बताइए, वेक्टर ए डॉट क्या बनेगा, वेक्टर एन। अब डी उधर है तो उधर लेकर के आइए माइनस डी, बोले बन गया, और कुछ नहीं अपॉन में करना है मॉड ऑफ एन, बस क्लियर हो गया। यही आपकी डिस्टेंस बनेगी from the given point. Clear है?
Clear.
Any problem?
नहीं।
From the given point ये आपकी डिस्टेंस बनेगी vector A dot N minus D upon mod of N.
N.
Clear है? अब यदि आप, यदि आप जो है ओरिजिन से डिस्टेंस निकालना चाहते हैं, then what happened, आपको पहले भी कराया है मैंने कि ओरिजिन से डिस्टेंस निकालने के लिए या तो नॉर्मल फॉर्म में कन्वर्ट कर लो। ये मान लीजिए this is the point O zero zero zero, clear है, और आपको ये परपेंडिकुलर गिराया आपने, this point is O, so distance is O M. तो बेटा क्या बन जाएगा देखिए इसी फॉर्मूले में, यहाँ इक्वेशन क्या है plane का, vector R dot N equal to D. Clear? तो आर की जगह आप क्या रखेंगे, ओरिजिन वेक्टर, क्योंकि मैंने बताया था फॉर्मूला क्या होता था, ए डॉट एन, आर की जगह ए वेक्टर, तो ए की जगह फिलहाल ओ है, ओ यानी कि जीरो वेक्टर, ओरिजिन वेक्टर, तो जीरो डॉट एन वेक्टर minus D whole upon क्या हो जाएगा बेटा? मॉड ऑफ़ एन तो ये तो पूरा का पूरा ज़ीरो हो गया बेटा, क्योंकि ओरिजिन से ज़ीरो से ज़ीरो भेड़ेगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो आंसर क्या बना बेटा? D by N D by N का मॉड डी बाई एन का मॉड। आपको याद होगा मैंने इसको पी कहा था। कब कहा था? जब मैंने आपको नॉर्मल फॉर्म पढ़ाया था। जब मैंने क्या पढ़ाया था? नॉर्मल फॉर्म। याद करिए जब मैंने बताया था कि आपके पास कोई स्टैंडर्ड फॉर्म है या जनरल फॉर्म है, vector r dot n equal to D, तो नॉर्मल फॉर्म में बदलने के लिए क्या कर दीजिए, दोनों तरफ़ मॉड एन का डिवाइड कर दीजिए। तो vector r dot n cap whole divided by mod n यहाँ हो जाएगा और d divided by mod n यहाँ हो जाएगा। इस टर्म को हम क्या बोलते थे? P. This is the perpendicular distance from the origin. So vector r dot ये बन जाता था बेटा एन कैप और ये बन जाता था अपने पास पी। ओके, क्लियर? तो ये एक, एक मतलब इसका एक छोटा सा यूज है। पी इक्वल्स टू कितना होगा? डी बाई एन। तो ये बेटा हमारे पास आ गया डिस्टेंस फ्रॉम अ पॉइंट। अब इसका हम देख लेते हैं कौन सा फॉर्म, कार्टेशियन फॉर्म। डिस्टेंस का कौन सा फॉर्म देख लेते हैं?
Cartesian
Cartesian form. Cartesian form. ये देखिए आपके पास plane है कोई, and the equation of the plane is A x plus B y plus C z plus D equal to zero. ये बेटा आपके पास स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ plane है, स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ plane है, और आपके पास कोई ऊपर पॉइंट दिया गया है, this point is P x one y one z one, और आपको इससे परपेंडिकुलर डिस्टेंस फाइंड करनी है। परपेंडिकुलर डिस्टेंस फाइंड करनी है। मान लीजिए परपेंडिकुलर इस पॉइंट एम पर गिर रहा है, आपको परपेंडिकुलर डिस्टेंस फाइंड करनी है। तो क्या रूल है बेटा, मैंने बताया एक्स वाई जेड वेरिएबल की जगह x one y one z one put कर दो। Okay, so P M is equals to mod लगाइए, बोलिए ए एक्स की जगह पे एक्स वन, बी वाई की जगह पे वाई वन, सी जेड की जगह पे जेड वन, और प्लस का डी जैसा था एज इट इज वैसे, और रूट मॉड एन यानी कि इसके नॉर्मल वेक्टर का मॉड लेते हैं ना, तो अंदर क्या आएगा, नीचे क्या आएगा, मॉड क्या होता है, A square plus B square plus C square.
Y
Clear हो गया? तो ये बन गया आपके पास में perpendicular distance from a given point. अब यदि आप पी की जगह ओरिजिन ले लें तो ये डिस्टेंस बन जाएगी ओ एम। तो बेटा क्या फॉर्मूला बनेगा, x one y one z one क्या हो जाएँगे, जीरो जीरो जीरो। भाई ओरिजिन के केस में तीनों होते हैं जीरो, तो ए एक्स वन भी जीरो, वाई वन के कारण बी वाई वन भी जीरो, सी जेड वन भी जीरो, ओनली क्या बचेगा बेटा, डी। बोलिए बचेगा कि नहीं बचेगा? And D upon under root A square plus B square plus C square. और यही तो ऊपर बच रहा था, देखिए डी बाई मॉड एन। भाई जब आप इसको ओपन कर दोगे तो D by under root A square plus B square plus C square ही तो होगा। क्लियर? तो ये हो गया हमारा perpendicular distance from the origin. Clear है बच्चों? सो ये हमारा हो गया perpendicular distance from the origin. तो मैंने जो आपको बेस्ट तरीका बताया है, आप इसी तरीके से इसको फाइंड करिएगा डिस्टेंस को।
Okay, vector A dot vector N, ठीक है ना, माइनस डी बाई एन, ये फार्मूला याद रखिएगा। इसका एक फार्मूला आपकी बुक में और दिया हुआ है बच्चों, जो दिया गया है ये दिया गया आपकी बुक में फार्मूला। देखिए मैं इसको ग्रीन कलर से लिख देता हूँ। आपको जो बुक में परपेंडिकुलर डिस्टेंस का फार्मूला दिया गया वो दिया गया है P minus A dot N cap, P minus A dot N cap. तो इससे भी कर सकते हैं मगर ये लंबा पड़ेगा, तो आप इस फॉर्मूले को यूज़ ना कीजिए। आपको जो मैंने ये फॉर्मूला बताया है आप इस फॉर्मूले से करिए, ठीक है ना, तो आपके सारे क्वेश्चन के आंसर बहुत जल्दी जल्दी आ जाएँगे। ओके सो गाइज ये हमारी थ्योरी यहाँ पे पूरी फिनिश होती है। अब इसके बाद न्यूमेरिकल बचे हुए हैं तो खूब न्यूमेरिकल आप लगाइए। ओके, और अब हम भी आपके साथ में न्यूमेरिकल लगाएँगे और आने वाले वीडियोस में हम आपको बढ़िया बढ़िया न्यूमेरिकल करके देते जाएँगे। Thank you so much for being with us. Stay tune with Lokesh sir unlimited study zone.